नमस्कार प्यारे स्टूडेंट, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel lets discuss में। प्यारे स्टूडेंट, जैसा कि स्क्रीन पर देख रहे हैं और आप लोगों की एक ही डिमांड थी, सर क्लास इलेवेंथ का सूरदास पे जो प्रोजेक्ट फाइल हमें स्कूल के तरफ से दी गई है उसे हम कैसे बनाएं, ठीक है। तो ये वीडियो आपके लिए है, तो चलिए इस वीडियो को एक एक करके अच्छे से समझते हैं आपको प्रोजेक्ट, इफेक्टिव प्रोजेक्ट कैसे बनाना है, ठीक है। और साथ साथ में डियर स्टूडेंट बता दूं, ये प्रोजेक्ट फाइल के साथ साथ ये मोस्ट इम्पोर्टेंट एक्सप्लेनेशन भी है इसको चैप्टर का, ठीक है, सूरदास के दोहे, ठीक है। तो चलिए हम इस प्रोजेक्ट फाइल को अच्छे से समझते हैं। और इस प्रोजेक्ट फाइल को मतलब स्टूडेंट ने बनाया है, ठीक है, और उन्हें मैंने गाइड किया था तो उन्होंने बेहतर बनाया, तो आप सबके साथ मैं शेयर कर रहा हूँ, ठीक है। ये प्रोजेक्ट फाइल जो सूरदास पर है हिंदी में होगा आपका, ठीक है। ये देखिए नाम प्रेरणा है, ठीक है, प्रेरणा स्टूडेंट है हम जिन्हें मैं पढ़ाता हूँ, ठीक है, वो बच्चे बनाई है, ठीक है। इसका रोल नंबर भी है, ठीक है, आप रोल नंबर भी यहाँ पे लिखेंगे। तो सबसे पहले आप क्या करेंगे, स्टार्टिंग में इस फाइल में अपना नाम लिखेंगे और नाम से भी आप पहले क्या कर सकते हैं डियर स्टूडेंट, आप अपने विद्यालय का नाम यहाँ पे ज़रूर लिखिएगा, ठीक है, विद्यालय यानी स्कूल का नाम, अब वो भी पूरे अच्छे से जो है ना गो ऐसे करके आप लिख लीजिएगा विद्यालय का नाम, राइट। अब देखिए जैसे कक्षा ग्यारहवीं, आप जिस क्लास में है ऑब्वियसली सब ग्यारहवीं में होंगे तो ग्यारहवीं क्लास, ठीक है। रोल नंबर आपको लिखना है, विषय लिखना है हिंदी, ठीक है। इसके बाद आपको शीर्षक लिखना है सूरदास, राइट। अध्यापिका का भी नाम लिखना है, ठीक है। इसके बाद आपको डियर स्टूडेंट, चलिए इसको स्टार्ट करते हैं। तो देखिए ये सूरदास आपका यहाँ देखिए टॉपिक ऐसे कर दिया गया, आप भी लिख सकते हैं सूरदास ऐसे लिख करके, बाकी कोई दिक्कत नहीं है, नहीं भी लिखेंगे तो। चलिए आभार जरूर आप लिखेंगे, ठीक है। आभार में क्या क्या मेंशन करना है, देखिए आभार में हिंदी परियोजना कार्य की सफलता के लिए मैं अपने विषय अध्यापिका, यानी आप अपने टीचर का नाम लिखेंगे, इस टीचर का मत लिख लीजिएगा, ठीक है। अगर आप इनसे पढ़ते हैं तो इनका लिखिएगा ज़रूर, ठीक है। का विशेष आभार व्यक्त करना चाहती हूँ या चाहता हूँ, अगर लड़के हैं तो चाहता हूँ ज़रूर लिखिएगा। उनके कुशल मार्गदर्शन एवं प्रेरणा ने हिंदी प्रयोग, यानी अपना नाम लिखेंगे, ठीक है बच्चे। हिंदी परियोजना कार्य के मार्ग में अपना आने वाली तमाम बाधाओं को दूर करके दूर करके शंकाओं का समाधान किया है। इस गतिविधि को पूर्ण करने का सुनहरा अवसर प्रदान किया। अच्छा चलिए बहुत अच्छा है। अब इसके बाद आप लिखिएगा, मैं अपने माता पिता, विद्यालय के प्रधानाचार्य, शिक्षकगण, पुस्तकालय अध्यक्ष, विद्यालय के कर्मचारी तथा अपने मित्रगणों के प्रति आभार व्यक्त करती हूँ या करता हूँ, जरूर लिखेंगे, जिनके सहयोग से सीमित समय में मैंने इस परियोजना कार्य को पूर्ण किया है, ठीक है। ये प्रेरणा है और आप भी अपना नाम यहाँ पे लिखेंगे, इनका नाम ही प्रेरणा है, ठीक है।
अब देखिए प्रमाण पत्र भी आपको जारी करना होता है, प्रमाण पत्र भी बनाना होता है, ठीक है। तो देखिए प्रमाण पत्र में यहाँ पे अपना नाम लिखेंगे हर एक स्टूडेंट, मैं प्रेरणा या मैं आस्था या मैं पूजा वगैरह वगैरह, जिनका जो नाम है, या मैं दिनेश या मैं राकेश, ठीक है। ग्यारहवीं कक्षा का अनुक्रमांक इतना रोल नंबर भी लिखेगा। प्रमाणित करता हूँ या करती हूँ कि मैंने कभी सूरदास विषय पर श्रीमती सुनीता यानी अपने टीचर का नाम लिखेंगे, उनके मार्गदर्शन से परियोजना कार्य को सफलतापूर्वक कर लिया है। इस परियोजना कार्य को पूर्ण करने में मैंने किसी प्रकार की नकल नहीं की है।
मैंने तो की है।
चलिए तो यहाँ पे भी अपना नाम लिखेंगे। अब आगे आप देखेंगे प्यारे स्टूडेंट, आपको करना क्या है, इंडेक्स जिसे कहते हैं अनुक्रमणिका, ठीक है, इसको इंडेक्स कहते हैं। तो जीवन परिचय हमने सूरदास के बारे में पहले बोला था लिखने के लिए, लिखा बच्चों ने, ठीक है। सूरदास की शिक्षा के बारे में, सूरदास का विवाह कहाँ हुआ था, ठीक है, सूरदास के गुरु कौन थे, राइट। इसके बाद सूरदास के राजघराने के संबंध के बारे में, और सूरदास के कृष्ण भक्ति कैसी थी, सूरदास की रचनाएं कैसी, सूरदास का अंध कैसा था, और ग्रंथ और काव्य काव्यगत विशेषता, सूरदास के मृत्यु के बारे में भी लिखा गया है, ठीक है। तो ये सारे हमारा इंडेक्स है, ये सारा चीज़ के बारे में मैंने आपको बताया है, ठीक है। चलिए जीवन परिचय। अब जीवन परिचय सूरदास के बारे में, तो महान कवि सूरदास जी के बारे में कोई पुख्ता प्रमाण तो नहीं है। देखिए हम जिनके बारे में फाइल बना रहे हैं उनके बारे में वो खुद वो पता नहीं कहाँ जन्म लिए, कुछ प्रूफ नहीं है, ठीक है। कहे तो हिंदी साहित्य में इनका जन्म को लेकर साहित्यकारों के अलग अलग मत है। हालांकि कई ग्रंथों से प्राप्त साक्ष्य के आधार पर माना जाता है कि सूर्य सूरदास जी का जन्म साल पंद्रह सौ पैंतीस में रुनकता नामक गांव में हुआ था, ठीक है। अभी पता नहीं रुनकता कहाँ है, ठीक है, बट हाँ आपको ये साक्ष्य के रूप में माना जाता है। वहीं आज के समय में यह गांव मथुरा आगरा मार्ग के किनारे स्थित है। इनके जन्म और स्थान को लेकर एक पद के माध्यम से बनाया गया है, ठीक है। जैसे राम रामदास सुत सूरदास ने जन्म रुनकते में पाया, गुरु बल्लभ उपदेश ग्रहण कर कृष्ण भक्ति सागर लहराया। तो इसके माध्यम से बताया जाता है जो ये भक्ति काल के महान कवि सूरदास थे, ठीक है, और महान गीतकार थे। आपको बता दें कि महान कवि सूरदास के जन्म से अंधे होने के बारे में अलग अलग तरह के मतभेद हैं। उनके जन्मांध यानी जन्म होने के पश्चात होने का कोई प्रमाणिक साक्ष्य नहीं है, जिनके आधार पर यह कहा जा सकता है कि वे जन्म से ही अंधे थे। सूरदास जी शुरू से ही भगवत भक्ति थे। अब आगे आपको बता दूं डियर स्टूडेंट, उसमें लीन तो थे ही, उन्होंने खुद को पूरी तरह से कृष्ण भक्ति में समर्पित कर दिया था।
कृष्ण भक्ति में पूरी तरह डूबने के लिए कवि ने महज छः साल की उम्र में अपने पिता की आज्ञा से घर छोड़ दिया। ऐसा माना जाता है जो छः साल की उम्र में ही वो घर छोड़ दिया। बताइए, आजकल तो लोग समझते हैं आप लोग। इसके बाद वे यमुना तट के गौ घाट पर रहने लगे थे और एक बार सूरदास जी अपनी वृंदावन धाम की यात्रा के लिए निकले तो इस दौरान इनकी मुलाकात बल्लभा भाई वल्लभाचार्य से हुआ हुई, जिसके बाद वह उनके शिष्य बन गए और गौ घाट पर ही उनका भेंट श्री वल्लभाचार्य से हुई और बाद में उनका शिष्य बन गए। ठीक है, अब नेक्स्ट लिखना है सूरदास की शिक्षा कहाँ हुई थी। ठीक है, तो महाकवि सूरदास ने वल्लभाचार्य से ही भक्ति की दीक्षा प्राप्त की और वल्लभाचार्य ने सूरदास जी को सही मार्गदर्शन देकर श्री कृष्ण भक्ति के भक्ति काल के महाकवि सूरदास जी और उनके गुरु वल्लभाचार्य के बारे में एक रोचक तथ्य यह भी है कि सूरदास और उनकी आयु में महज दस दिन का अंतर था। विद्वानों के मुताबिक गुरु वल्लभाचार्य का जन्म पंद्रह सौ चौंतीस में वैशाख कृष्ण एकादशी को हुआ, इसीलिए कई विद्वान सूरदास का जन्म भी पंद्रह सौ चौंतीस में वैशाख मुख शुक्ल पक्ष पंचमी के आसपास मानते हैं। सूरदास जी के गुरु वल्लभाचार्य अपने शिष्य को अपने साथ गोवर्धन पर्वत मंदिर ले जाते थे और हर दिन नए नए पढ़ बनाकर एक बारे में के माध्यम से उसका गायन करते थे। ठीक है, इसके बाद आप आगे और देखेंगे, ये सब आप देखिए, इसे आप लिख लीजिए। ठीक है, अब ज़्यादा मैं नहीं बोल पाऊँगा। सूरदास जी का विवाह के बारे में मैं थोड़ा सा बोलता हूँ। ठीक है, देखिए, कहा जाता है कि सूरदास जी ने विवाह किया था, हालांकि उसकी उस विवाह को लेकर कोई साक्ष्य प्राप्त नहीं कि उन्होंने शादी किया भी या नहीं किया, लेकिन फिर भी उनकी पत्नी का नाम रत्नावली माना गया है। ठीक है, कहा जाता है कि संसार से विरक्त होने से पहले सूरदास जी अपने परिवार के साथ ही जीवन व्यतीत किया करते थे, यानी अपने परिवार के साथ ही जीते थे। ठीक है, सूरदास जी के गुरु के बारे में है, तो ये गुरु के बारे में, वल्लभाचार्य के बारे में है, इसको आप आसानी से नोट डाउन कर लीजिएगा। ठीक है, इसे आप क्या करिएगा, नोट डाउन कर लीजिएगा, राइट। कहीं भी कोई डाउट हो तो आप ज़रूर कमेंट करके पूछिएगा। ठीक है, सूरदास जी के राजघरानों से संबंध के बारे में बताना है। ठीक है, तो देखिए सूरदास के राजघरानों से क्या संबंध थे, इसे भी आप यहाँ से आसानी से ईजिली आप नोट डाउन कर लीजिए, राइट। अब आगे देखिए, यहाँ पे सूरदास जी की भक्ति कैसी थी, इस भक्ति को लेकर के जो है ना बहुत सारे, तो ये सूरदास की भक्ति के बारे में है, तो आपको ये मैं पढ़ के बता देता हूँ। देखिए, वल्लभाचार्य से शिक्षा लेने के बाद सूरदास की पूरी तरह कृष्ण भक्ति से ही हो गए में हो गए और सूरदास ने अपनी भक्ति को ब्रज भाषा में लिखा और सूरदास ने अपनी ज़िंदगी की रचनाएं की वह ब्रज भाषा में की। इसी कारण सूरदास की ब्रज भाषा का महान कवि बताया गया है और ब्रज भाषा हिंदी साहित्य को ही एक बोली है जो कि भक्ति काल में ब्रज क्षेत्र में बोली जाने वाली बोली। इसी भाषा में सूरदास के अलावा रहीम भी बोलते हैं, रसखान, केशव, घनानंद बिहारी इत्यादि का योगदान हिंदी साहित्य में है, राइट। अब आगे आपको लिखना है सूरदास की रचनाएं क्या-क्या है, तो यह देखिए सूरदास की रचनाएं सुरसागर है जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आपसे पूछा जाएगा सूरदास तो सुरसागर। इसके बाद यह बता सकते हैं आप सूरदास द्वारा रचित सबसे प्रसिद्ध रचना जिसे सूरसागर के नाम से जाना जाता है, तो इसके बारे में आप लिख लीजिए, ठीक है। अब इसके बाद सुरसावली, ठीक है, सुरसावली के बारे में भी आप लिख लीजिए। और यहाँ थोड़ा मैं पढ़ देता हूँ, इसमें आपको देखने में प्रॉब्लम आ सकती है। सूरदास के सुरसावली में कुल 1107 पद है, छंद है। इस ग्रंथ को रचना सूरदास ने सड़सठ वर्ष की उम्र में की थी और यह संपूर्ण ग्रंथ एक बृहद होली गीत के रूप में रचित है। आधुनिक काल के प्रमुख कवि हमारी प्रसाद हजारी प्रसाद द्विवेदी ने कहा है कि काव्य गुणों की इस विशाल वनस्थली में अपना सहज सौंदर्य है। साहित्य की लाह, लहरी जो है ना, साहित्य की लहरी इन्हों सूरदास ने ही लिखा है, ठीक है। तो इसके बारे में भी आप नोट डाउन कर लीजिए। इसके बाद प्यारे स्टूडेंट नल दमयंती, नल दमयंती ये सूरदास जी का ही रचना है, तो इसके बारे में भी आप क्या करें, नोट डाउन कर लीजिए अच्छे से, ठीक है। सूरदास का अंधत्व यानी कब अंधा हो गए इसके बारे में भी है, ठीक है, तो इसे भी आप नोट डाउन कर लीजिए अच्छे से, राइट। इसे आप आसानी से लिख लीजिए। ये एक इसे मैं पढ़ देता हूँ। इस कारण अधिकतर वर्धमान विद्वान सुर को जन्मस्थान स्वीकार नहीं करते और डॉक्टर हजारी प्रसाद द्विवेदी के अनुसार दुर्व्यवहार के विरुद्ध को ही यह यानी सुरसागर है, ठीक है, के पदों से यह ध्वनि अवश्य निकली है कि सूरदास अपने को जन्म का अंधा और कर्म का अभागा कहते हैं। जन्म का अंधा और कर्म का अभागा, वह सब समय इसके अक्षरार्थ को ही प्रधान नहीं मानना चाहिए, ठीक है। ये सब लिखा हुआ है तो इसे आप नोट डाउन कर लीजिए। और ग्रंथ और काव्य के बारे में लिखना है, ठीक है, जो कि यहाँ पे है, इसे नोट डाउन कर लेंगे आप, राइट। ये ग्रंथ और काव्य के बारे में आसानी से नोट डाउन कीजिए। इसके आगे और है, इसे भी आप नोट डाउन कर लीजिए, राइट।
इसके बाद आप यहाँ जो है ना काव्यगत विशेषताएं, इसे भी आपको भी नोट डाउन करना है। इसके बाद लास्ट है डियर स्टूडेंट आपका सूरदास की मृत्यु, मृत्यु को इसे आपको अच्छे से लिख देना, लिखना है, ठीक है। तो डियर स्टूडेंट आप टेलीग्राम पे ज़रूर ज्वाइन हो लीजिए इसका पीडीएफ पाने के लिए, ठीक है। इसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, वहां से आप डायरेक्ट डाउनलोड कर सकते हैं, राइट। चलिए तो फिर मिलते हैं अगले अपडेट के साथ। इस वीडियो को ज़रूर लाइक करिएगा, अपने दोस्तों तक शेयर कीजिएगा, चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ठीक है।